नमस्ते दोस्तों, INDIAN RASOI में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम Pani Puri की वीडियो लेके आए हैं। तो Pani Puri के लिए हम पहले आटे को तैयार कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने एक कप सूजी लिया है और गर्म पानी मैंने उसी कप से हाफ कप लिया है। तो इसी से हम आटे को टाइट गूँथेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने गूँथ दिया है आटे को। ये देखिए टाइट हमने गूँथा है। अब इन्हें हम दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। कपड़े से ढक देंगे इस तरह से। दस मिनट रेस्ट करवाएंगे। तो दोस्तों हमारा आटा रेस्ट कर रहा है, तब तक हम स्टफिंग तैयार करते हैं जो Pani Puri में डालते हैं। तो ये हमने उबले हुए आलू तीन ले रखे हैं और ये चना है। चना को हमने भिगो के रात को रखा था, पूरी रात भीग गया चना, फिर हमने इसे उबाल लिया है। तो स्टफिंग में हम क्या क्या डालेंगे मैं आपको बता देती हूँ। तो पहले हम आलू को मैश कर लेंगे अच्छे से। तो आलू मैश कर लेते हैं। तो ये हमने लिया बर्तन और आलू को अच्छे से मैश करेंगे। और इसमें हम चने को भी डाल देते हैं इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हम इन्हें मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम कुछ मसाले डालते हैं। तो दोस्तों मैंने मसाले ले रखे हैं। तो ये हमने बारीक कट करके प्याज लिया है, तो प्याज को इसमें डाल देती हैं। थोड़ा सा अभी डाल देते हैं और थोड़ा सा बाद के लिए रख देते हैं। और थोड़ा सा इसमें हम धनिया डालेंगे, हल्का सा ही धनिया डालेंगे। हरी मिर्च भी हमने कट करके रखा है बारीक, उसको भी डाल देते हैं। आप अपने तीखे के हिसाब से हरी मिर्च यूज कर सकते हैं। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, काला नमक डालेंगे थोड़ा सा, चाट मसाला और जीरा हमने भून के रखा है, भून का उसको पाउडर बना लिया है, उसको डालेंगे। तो दोस्तों आप इसमें चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, आप अपने तीखे के हिसाब से। जैसे मैंने हरा मिर्च डाला है तो हम चिली फ्लेक्स नहीं डालेंगे, ये उससे ज़्यादा तीखा हो जाएगा, फिर बच्चों को खाने में नहीं बनेगा। तो आपको अगर ज़्यादा तीखा चाहिए तो आप डाल सकते हैं। तो अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हाथों से, इस तरह से मिक्स कर लेंगे।
तो स्टफिंग हमारी तैयारी हो देखिए बन चुकी है। अब चलते हैं इसका पानी बनाने। तो पानी बनाने के लिए क्या चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों पानी बनाने के लिए मैंने धनिया पत्ता लिया है, हरा धनिया। ये देखिए हमने हरा धनिया को बारीक कट करके ले लिया है। और दोस्तों ये देखिए मैंने पुदीने को भिगो दिया है, ये अच्छे से भींग गया है। तो मैं इसको और धनिया को मिला के पानी बनाऊंगी। तो चलिए फिर पानी बना लेते हैं। तो जार में हम धनिया को डाल देते हैं, जितने हरे धनिया थे सारे को। और जो पुदीना हमने भिगा रखा है ना उसको पानी के साथ ही डालेंगे। अब इसमें हम ये दो हरी मिर्च डाल देते हैं और जो पुदीने हमने भिगा के रखे हैं उनका पानी के साथ डालेंगे और इनको पीसेंगे। तो चलिए फिर पीस लेते हैं इनको। एक बारीक पेस्ट हमें बनाना है जिससे पानी हमारा Pani Puri का अच्छे से तैयार हो जाए। तो देखिए हमने बहुत अच्छे से इसको पीस लिया है फाइन। अब इन्हें क्या करूंगी मैं, एक छन्नी के सहायता से छान लेती हूँ। तो ये मैंने छन्नी लिया, इससे मैं इसको छान लूंगी। ये देखिए इस तरह से छान लेंगे। ये जो बारीक वाला पानी हमारा निकल जाएगा और जो मोटे वाले कण हैं वो छन्नी में आ जाएगा। ये देखिए इसको अच्छे से हम प्रेस करके छान लेंगे। तो ये देखिए हमने इसको छान लिया। जैसे दोस्तों ये छाना हुआ जो हमारा ये मसाला जो है ना पुदीना और हरे धनिया का, इसको मैं थोड़ा सा जो स्टफिंग बनाए हैं उसमें हम इसको मिक्स करेंगे। इसको मिक्स कर मिक्स कर देने से इतना टेस्ट आता है Pani Puri में, ये खाने में तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसको वेस्ट नहीं करेंगे, इसे निकाल के हम रख देंगे उसमें। तो दोस्तों पुदीने का जो पेस्ट बचा था हरे धनिया का हमने साइड में कर दिया, उसे हम स्टफिंग में डाल के मिक्स कर देंगे। और जिस जार में हमने पीसा था उसी जार से मैंने एक जार पानी लिया है। अब उन्हें मैं इसमें मिक्स कर देती हूँ इस तरह से। आपको जितना पानी चाहिए आप उतना पानी डाल सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों पानी हमारा बन के तैयार हो गया है, देख रहे हैं ना। ये देखिए अभी थोड़ी देर के बाद इसका झाग खत्म हो जाएगा। अब इसमें हम थोड़ा सा मसाले डालते हैं। जो मसाले हम चाट मसाला जो हम स्टफिंग में डालेंगे वही सेम मसाला हम इसमें भी डालेंगे। तो पहले हम नमक, ये वाइट वाला नमक है, स्वाद अनुसार डालेंगे, आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डालें। काला नमक, चाट मसाला, और ये हमने भुने हुए जीरे का पाउडर रखा था, उनको भी मैं इसमें डालूंगी हाफ चम्मच। इन्हें हम मिक्स कर दे रहे हैं इस तरह से। दोस्तों जब Pani Puri खाना होगा तब हम इसमें इमली का पल्प मिलाएंगे। इमली के पल्प मिलाने से पानी हमारा थोड़ा ज़्यादा काला हो जाएगा, तभी नहीं मिलाएंगे, जब हम खाएंगे तभी मिलाएंगे। तो चलिए फिर। तो दोस्तों आप अच्छा लगने के लिए थोड़ा सा बूंदी वगैरह भी डाल सकते हैं। जैसे मैंने ये बेसन का झारन रखा था, मैं उनको इसमें डालती हूँ। ये देखिए, तो बस हमारी पानी तैयार हो चुकी है Pani Puri की। तो चलिए हम पूरी की तैयारी करते हैं। तो दोस्तों जो हमने पुदीने और धनिया पत्ता का जो पल्प बचा था उसे मैंने इस स्टफिंग में मिला के तैयार कर दिया है। अब एकदम परफेक्ट हमारा स्टफिंग तैयार हो चुका है। तो देखो देखिए दोस्तों, पानी हमने इस बॉल में रख दिया है, स्टफिंग इस बॉल में रख दिया है क्योंकि बॉल हमारा भर चुका था। अब इसमें हम थोड़ा सा और पानी, अगर आपको कम लगे तो पानी भी मिला सकते हैं, बड़ा बॉल होने से इसमें पानी भी मिला सकते हैं। तो चलिए अब पूरी देखते हैं हमारा पूरी का आटा कैसा है। तो साइड में रख देते हैं इनको हम। तो चलिए दोस्तों आटा देख लेते हैं। तो ये देखिए आटा हम देख लेते हैं। तो देखिए आटा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। ये देखिए, अब इसे थोड़ा हम अपने हाथों से अच्छे से गूंथेंगे। दोस्तों हमने इसमें कुछ नहीं डाला है, आप चाहे तो थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं। इस तरह से इन्हें अच्छे से गूंथेंगे ताकि ये थोड़ा सा नरम हो जाए। तो ये देखिए ये सूजी जो है हमारा अच्छे से सॉफ्ट और नरम हो चुका है। ये देखिए, देख रहे हैं ना। तो बस इतना ही हमें करना था। देख रहे हैं ना हमारा सूजी कितना अच्छे से सॉफ्ट और नरम हो गया। तो दोस्तों हमने यह चॉपिंग बोर्ड लिया है, इसी पर हम पूरी को बेलेंगे। तो पहले हम आटे को दो टुकड़े में कर देते हैं इस तरह से, और इनके हम छोटे छोटे गोले बनाएंगे। तो देखिए कपड़ा हमने थाली में डाल दिया है और इस पे हम पूरियों को बेल बेल के रखेंगे। तो दोस्तों देखिए हमने कढ़ाई में तेल रख दिया है, तेल हमारा गर्म हो रहा है। तो जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो हम पूरियां तलेंगे। तो दोस्तों देखिए तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। थोड़ा सा टुकड़ा डाल के देखते हैं तेल कैसा गर्म हुआ है। तेल इसमें हमें अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो ये देखिए, तो देखिए तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और हमारा मीडियम आंच पे हम तल रहे हैं। हाई पे हमने अच्छे से गर्म कर लिया तेल को। इस तरह से एक एक पुरिया डालेंगे।
तो दोस्तों अब इन्हें हम पलट देते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है पूरी का। अब इन्हें भी इसी तरह से हम गोल्डन होने तक तल लेंगे और इसी तरह हम सारी पूरियों को तल लेंगे। तो देखिए दोस्तों इतनी सारी हमने पूरियां बना ली। देख रहे हैं ना कितने फूले फूले पूरियां बनी है अच्छी सी। देखिए सुनाई दे रही है आपको आवाज, कितने अच्छे से Pani Puri की पूरियां हमारी बन गई है। तो चलिए फिर इनकी प्लेटिंग करते हैं। दोस्तों प्लेटिंग करने से पहले हम पानी में इमली का पल्प थोड़ा सा डाल देते हैं ताकि ये हमारा पानी जो है खट्टा हो जाए। तो ये हम बस इमली का पल्प डाल दिया, इन्हें अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। दोस्तों मैं दिखाती हूँ कि हमें अगर खाना है तो हम कैसे खाएंगे। तो ये देखिए मैंने पूरी ली है, डालेंगे स्टफिंग थोड़ा सा इस तरह से डाल दिया। अब भरेंगे पानी इस तरह से और एंजॉय करेंगे। तो मैं तो खा रही हूँ, अब भी मेरे साथ एंजॉय कीजिए। दोस्तों देखिए हमने प्लेटिंग कर दी है, बस इन्हें हमें पानी में डुबो के खाना है। आप चाहे तो ऐसे भी प्लेटिंग हमने कर दिया है, आप ऐसे भी खा सकते हैं। तो बस इसमें डालेंगे पानी इस तरह से। तो ये देखिए दोस्तों हमारा ठेले वाला Pani Puri बन के तैयार हो गया है। देख रहे हैं ना कितना अच्छा, कितनी क्रिस्पी बनी है। आपको तो मैंने तोड़ के दिखाई दिया कि हमारे Pani Puri कितने क्रिस्पी बने हैं। तो दोस्तों अगर मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको पहले देखने को मिले, फिर दोबारा हमें लिंक भेजने की जरूरत ना पड़े। तो आपको मैं रिक्वेस्ट करती हूँ आप मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और दोस्तों मेरे बनाए हुए हर डिश को आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये डिश कैसा लगा। अपने फैमिली में, अपने दोस्तों में ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। तो धन्यवाद।